हेलो फ्रेंड्स वेलकम टू माई चैनल गुंदेल खन वाई फाई स्टडी मैं आज आपके लिए लेकर आया हूँ साइंस की 40 मॉस्ट इंपॉर्टन कुष्चनों की टेस्ट सिरीज जिसमें मैं आपको 40 मॉस्ट इंपॉर्टन कुष्चन कराऊंगा यह मैंने भौतिक विग् मोस्ट इंपॉर्टन कुष्चनों को लिया है जो फेपरों में पिछले एक्जामों में पूछेगा है तो चलिए सुरुआत करते हैं अपने आज के पहले कुष्चन से जो हमारे क्यासी नम्मर है मैंने असी कुष्चन पिछले दो टेस्ट स्रीज में इस चेप्टर के करा दीये थे तब शरू करते हैं आज आप ापना पहला कुष्चन की है आज का बारब पर इसकेटिंग करना प्रदर्शित करता है कि दाब बढ़ने पर बर्भ का गलनाँं क्या होता है जब भी बार पर दाब डाला जाता है मतलब तो क्या होता है उसका गलनांक घड़ जाता ह यह क्यों कि पानी का वेक अधिक होने के कारण उसमें दबाव कम हो जाता है या अपसन नमर ए हमारा साही है अगला कुश्चन देखते हैं कुश्चन नमर कि निचले तल से पर दाब अधिक होता है और दाब अधिक होने के कारण उसका अधिक गषा के नीचे कोई व्याकती लेड जाएगा तो उसका छ्छेथफल जब उसका बढ़ जाएगा तो उसका दाब कम हो जाएगा यानि आपसनेमरे सही है छ्छेथ फलादेख्वने से दाब में कम छाता तो उन्भा धिया क्या दिया हैं वर्प के दो टुकड़ों को आपस में दबाने पर टुकड़े आपस में चिपक जाते हैं क्यों क्यों कि दाभ यर अधे तो उल्ट का गलनांक घट जाएगा इसलिए वह चिपक जाते हैं यानि आपसर नमरे हमारा सही है अगला कुश्चन कुश्चन 56 देए प्राया तेज आंधी आने पर फूस या टिन की हलकी छतें उड़ जाती हैं क्यों कि छत ऊपर बेने वाली उच्च वेग की वायू छत सतय पर क्या करती है दाब उत्पन न कर देती है और छत के नीचे क्या होता है दाब समान रहता है इसलिए वह क्या होती ह हल्की च्षटे उड़ जाते हैं यानि हमारा आपसंद नम्र C सई होगा अगला कुश्चन देखते हैं कुश्चन नम्र C क्या दिये है रेल की पट्री के नीचे लकड़ी या कंक्रीट की चोड़ी पट्रीयां लगाई जाती है जिससे क्यों लगाई जाती है कि नाक से और मुझ से खून निकलने लगता है यानि आपसन नमर डी हमारा सही होगा अगला कुश्चन देखते हैं कुश्चन नमर एक्टी नाइन के हवाई जाज में फाउंटेन पेंसे स्याई बाहर निकल जाती है क्यों क्या है क्योंकि उचाई बढ़ेगी तो क्या होगा वायुदाब कम हो जागा यानि आपसन नमर एसका सही होगा अगला कुश्चन देखते हैं क्यों नमर भी सही होगा अगला कुश्चन देखते हैं क्यों क्या दिये है उचाई की जगों पर पानी 100 डिग्री सेंटीग्रेट के नीचे के ताप मान पर क्यों उबलने लगता है तो इसका कारण क्या है क्योंकि वायुमंडली दाब कम हो जाता है तो उबलने का बिंदू नीचे आ जाता है यानि हमारा क्या होगा अपसन नमर एस सही होगा हमारा क्या होता है कुथना के बिंदू नीचे आ जाता है सावन के बुलबुले के अंदर का दाब जो होता है तो बाइरी डाब से अधिक होता है हम दलदली सड़कों पर क्यों फिसलते हैं तो इसका कारण क्या है कि वहाँ पर घर संड काम होता इसलिए हम फिसलने लगते हैं यानि अपसन नमर सी हमारा सही होगा अगला कुश्चन देखते हैं 94 क्या दिए जब बैरोमीटर की पारा अचानक गिर जाए तो यह किस बात का गोतक है तो जब अचानक गिरती है तो आंधी तुभान आने की संभावना होती है यानि कि हमारा आपसन नमर सी सही होगा आंधी का जंजावत की संभावना यदि अगर बात करें कि बाइरो मीटर यदि अगर धीरे धीरे नीचे गिरता है तो क्या होता है कि हमारा बरसात होने की संभावना होती है यदि अगर बारोमीटर का पात्यांग धीरे धीरे उपर बढ़े जब धीरे धीरे उपर बढ़ता है तो क्या होता दिन साफ रहने की संभाव ना होती है तो यह आप तीनों बातें याद रखिए अगला कुस्चिन देखते हैं कुस्चिन नम्र 95 क्या दिये है हाइड्रोजन स भरा हुआ पॉली थीन का एक गुबारा प्रदवी के तल से छोड़ा जाता है वायुमंडल के उचाई पर जाने पर क्या होगा जब वायुमंडल के उचाई पर जाएगा तो क्या होगा गुबारे में अमाप ब्रद्धी होगी मतलब बहुत जादा अमाप ब्रद्धी होग तो क्या होगा हमारा आपसन नमर सी हमारा सही होगा अगर अगर कुशन देखते हैं कुशन नमर 96 क्या दिये समतल की अपेच्छा परवतों पर सांस लेना क्यों कठिन होता है क्यों कठिन हो जाता है सांस लेना हमारा क्योंकि उचाई के बढ़ने पर वायुदाब कम हो जाता है और आक्सीजन की अवस्था बढ़ जाती है और आक्सीजन की वहाँ पर कम होती है इसलिए सांस लेने में हमें दिक्कत होने लगती है यानि अपसन नम्मर ए हमारा साइट योगा नम्मर 97 क्या दिये जब होटिन वायुदाब मापी की किसी उचे परवत पर ले जाया जाता है तो नलिका में पारा गिर जाता है क्यों गिर जाता है इसका कारण क्या है वहाँ पर वायु मंडली दाब निमन होता है तो वायु मंडली दाब निमन होता है इसलिए क्या होता है नेलिका में फारा नीचे घिर जाता है अगला कुश्चन देखते हैं उड़ान से पहले हवाई जाज दवड मार्ग पर दवडाया जाता है इसका कारण क्या तो कारकारी वायदाव बढ़ाने के लिए दोड़ाये जाते हैं यानि adoption number हमारा वी emborabu-जाता है और चाहसे होगा ऑठ्रोजन. बरा रबट का गुबारा वायू में ऊपर जाता है यह किया थो जब ऊपर जाता इसका कारण है वाय।क मौह जाएगा चूले क्या प्रेशर कूकर में खाना कम समय में क्यों पक जाता के दाब यानि कि अधिक दाब के कारण पानी उल्हमाड होता है नाव की सनलायान द्वारा यानि अपसर नमबर यानि आप से नमबर या हमारा ट好啦 licensed pandemic कुश्चन नमर 102 क्या दिए उर्जा उत्पन होती है तो यह सेमी कुश्चन पर अलग तरीके से लिखा हुआ है आपसन नमर परकास वॉल्टी से नेमने में से किसका उत्पादन होता है उपसर वीर्जां को बिद्धूदूर्जा में बदल होगा उपसर नमर अगला कुश्चन देखते हैं कुश्चन नमर 105 क्या दिया है जब हम रवड के गद्धे वाले सीट पर बैठते है या गद्धे पर लेटते है इसे पदार्थ में पाय जाता है तो क्या पाय जाता है इस्तित्फ ऊर्जा पाय जाती है यानि अपसंथ नमर B हमारा सई होगा अगला कुश्चन देखें कुश्चन नमर 106 दिये निम्ले लिखित में से किसमे गतित ऊर्जा नहीं है तो चलती गोली में तो है, बैता हुआ पानी में भी है, चलता हुआ थोड़ा में भी है, खिचा हुआ धनोस में, इस्तिते जूर्जा होती है, गते जूर्जा नहीं होती, यानि हमारा आपसन नमर D सही होगा अगला कुश्चन देखें, जब एक चलवस्तू की गती दुबनी कर दी जाती है, तो उसकी गती जूर्जा क्या होती है, चार गुनी हो जाती है, कैसे क्योंकि यू बरावर होता है, एक बटे दो, I am V स्कॉर, I am V स्कॉर, जब V का मान हम 2 V रखेंगे, तो यह 4 V स्कॉर के बर बर हो जाएगे, यानि 4 गुनी हो जाएगी, यानि आपसन नमर हमारा कौन सा, चो गुनी हो जाती है, यानि भी सही होगा, अगला कुश्चन दिकते हैं, कुश्चन में कैश्चन, सीड़ी पर चड़ने में अधिक उर्जा खर्च होती है, क्योंकि गुरुत के बिरुद्ध करना पढ़ता ब्यक्ति को गुर judgments के बिरुद्द करना पढ़ता है आपसन Ming Vice हमारा साही होगा कोई-कहिदि क्या करता है गुर्थय विरुद्ध करना पढ़ता है इसलिए हमारा क्या होता अधिक उर्जा खर्च होती है अगला कुश्चन नम्मर एक सुनो क्या दिये निम्लेक लिकित में से कौन सा नियम इस कथन को वैद ठेराता है कि द्रब का ना तो स्रजन किया जा सकता है और ना ही विनास किया जा सकता है तो ये होता है उर्जा सपरचण का नियम यानि अपसर नम्मर एक सही है अगला कुश्चन देखते है कुश्चन नम्मर एक क्या दिये स्वाचलित वायनों में स्वाचलित ब्रेक कों का इस्तेमाल वस्ता किस नियम पर सीधा अनुप्रियोग है तो पासकल के नियम पर मतलब जितने भी स्वाचलित ब्रेक होते है तो वो किस नियम पर आधारत होते है पासकल के नियम पर आधारत होते है कुश्चन देखते है कुश्चन नम्मर एक सुगेरा क्या दिये रेल की पट्रिया अपने वक्रों पर किस कारण से बैक की गई होती है तो किस कारण से की गई होती है रेल गाड़ी के भार के 36 गटक से अवस्थ अभी केंदरी बल पराप्त करने के लिए यानि अपसर नमर सी अमारा सही होगा अगला कुश्चन देखते हैं कुश्चन मर एक बारा क्या दिये साइकल चलाने वाला मोड लेते समय क्यों जुकता है तो क्यों जुकता है इसका कारण क्या है वह जुकता है ताकि गुरुत केंदर अधार के अंदर बना रहे वह उसे गिरने से बचाएगा यानि अपसर नमर भी हमारा सही है अगला कुश्चन देखते हैं कोई साइकल सवार किस मोड में घूमता है किस मोड में घूमता है अंदर की ओर जुकता है अगला कुश्चन देखते हैं कोश्चन नमर 114 क्या दी है जब दूद को प्रवल ढंग से मता जाता है तो उसमें से क्रेम किस कारण से अलग होती है किस कारण सोती अप केंदरी बल यानि आपसन नम्मर A सही होगा अगला कोश्चन देखते हैं कोश्चन नम्मर 115 में क्या दी है जब पानी की बाल्टी काफी तेजी से उर्धो धर ब्रत में गुमाई जाती है पानी बाल्टी से उसकी उच्चतम इस्तिती से भी नहीं गिरता क्यों इसका कारण क्या है क्योंकि अप केंदर बल पानी के वजन से अधिक होता यानि आपसन नम्मर A हमारा करेक्ट होगा अगला कोश्चन देखते हैं वासिंग मसीन कार करती है तो वासिंग मसीन आप केंदरी बल पर कार करती है यानि आपसन नम्मर C सही हो जाएगा आप केंदरन पर यानि आपसन नम्मर C सही है अगला कोश्चन देखते हैं कोश्चन नम्मर एकला क्या दी है चंद्रवाँ पर वायू मंडल नहीं होने का कारण है तो चंद्रवाँ पर वायू मंडल नहीं होने का कारण है इस पर गैस अड़ों का पलाइन वेक उनके वर्गमाद मूल वेक से कम होता है इसलिए वहाँ पे वाई मंदल नहीं है यदि हैर वहाँ पे कोई भी गैस होगी तो क्या होगी पलाइन कर जाएगी कोई भी गैस होगी तो क्या होगी वहाँ से पलाइन कर जाएगी इसलिए वहाँ पे वाई मंदल नहीं अगला कुश्चन देखते हैं कुछिन नमर 18, निम लेकित में से क्या रैकिक भलके सनरचण के आधार पर कार करता है, तो क्या कार करता है, जड़, जड़ जो होता है तो वो हमारा रैकिक भलके सनरचण के आधार पर कार करता है, यानि आपसन नमर सी सही है, अगला कुछिन लेकित में क्या दिये है, प्रद इतना हो पलान वे 12.2 किलोमीटर पर सेकंड यदि और हम किसी वी वस्तु को 12.2 किलोमीटर पर सेकंड के वेक से प्रदवए से भेंकें तो वो वापस कभी प्रदवए पर नहीं आगी अंतरिस में चली जाएगी अगला question देखते हैं question number 120 question क्या दिया है भू इस्तित उपग्रह का आवर्थकाल कि रिखतना होता है भू इस्तित उपग्रह का आवर्थकाल होता है 24 घंटे और इसे इस्तापित कितनी उचाई पर किया जाता है 36,000 km की उचाई पर इसे इसापित किया जाता है और इसका अवर्थकल 24 घंटे का होता है यानि आपसन नम्मर सी हमारा सही रहेगा तो यह हमारी स्रीज का आखरी कुश्चन था जो मैंने आपको 40 most important question बता यह दिखतर पेपरों में पूछेगा है तो वीडियो को जदर ज़यदा लोगों के बीच में share कीजिए ताकि जदर ज़यदा लोग इस वीडियो से अपने एकजामों के लिए तैयारी कर सकें और जो भी वेक्ती चैनल को नए आते हैं तो वो चैनल को प्लीज subscribe करें ताकि उन्हें ऐसे ही वीडियो मिलती रहे प्रते दिन अब मिलेंगे अगली क्लास में तब तक के लिए नमस्कार